हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं Pt Balralm Pandey, हाजिर हूं 26 November 2022 Aaj Ka Rashifal लेके। बात करेंगे किन राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा बीतने वाला है और किन राशि वालों को सावधान रहने की जरूरत है। तो राशि के क्रम में बात करेंगे सबसे पहली राशि मेष। मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। आज आपके काम बिगड़ते हुए दिखाई देंगे, क्योंकि आज आपको आलस्य हो सकता है। आज आपको भाग्य के भरोसे नहीं बैठना है, क्या पता भाग्य आपके भरोसे बैठा हो। तो मेहनत करने से पीछे नहीं हटना है, क्योंकि जितनी मेहनत करेंगे उसमें सफलता बहुत ज़्यादा नहीं मिलेगी। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करना है जिससे आपके काम बन सके। बात करें स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। जितनी मेहनत करेंगे उतनी ही सफलता मिलेगी, तो मेहनत करने से पीछे ना हटें। बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन के लिए सामान्य रहेगा। उत्तरार्ध में कुछ वाद विवाद हो सकता है, मनमुटाव हो सकता है, तो आज अपने वाणी में कंट्रोल रखना है। बात करें निवेश की, तो निवेश करने से आज बचें। स्वास्थ्य आज बहुत अच्छा नहीं रहेगा। आज कुछ हृदय संबंधित तकलीफ हो सकती है या आपको कुछ पेट संबंधित तकलीफ हो सकती है, तो अपने खान पान में संयम रखें और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। बस ज़रूरत है पूरे दिन को शेड्यूल करके बिताने की, तो दिन अच्छा बीत सकता है। आलस्य से बच के यदि रहेंगे और काम करेंगे, मेहनत करेंगे तो काम सफल हो सकते हैं। वृष राशि, वृष राशि के लोगों के लिए आज का दिन कहीं ना कहीं बहुत अच्छा नहीं दिखाई दे रहा है। आज कुछ आपको रोग संबंधित, यदि कोई पुराने रोग थे, पुरानी बीमारी थी, तो वो पुनः तकलीफ दे सकती है। नेत्र से संबंधित कुछ तकलीफ हो सकती है, तो आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। बात करें निवेश की, तो आज निवेश करने से बचें। यदि करना भी चाहते हैं तो बहुत सोच समझ के, बहुत जांच परख के निवेश करें। स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन सामान्य रहने वाला है। बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन में आज कुछ वाद विवाद हो सकता है, मनमुटाव हो सकता है, तो आपको अपने पार्टनर का सम्मान करना है जिससे दिन अच्छा बीत सके। बात करें पूरे दिन की, तो पूरा दिन अच्छा बीत सकता है, पर आपको बुजुर्गों का अपमान नहीं करना है। बुजुर्गों का आशीर्वाद लेके, अपने से बड़ों का आशीर्वाद लेके ही कोई भी काम करना है। खासकर यदि कोई आपके घर में वृद्ध हैं तो उनका सम्मान करें, ना कि अपमान करें।
आज कोई पुराना काम पड़ा हुआ था तो उसे वैसा ही रहने दें, उसे करने की कोशिश ना करें क्योंकि उसमें और भी उलझन हो सकती है। और अपने वाणी में यदि कंट्रोल रखते हैं तो आज पूरा दिन बेहतर जा सकता है और ख़ासकर अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। मिथुन राशि। मिथुन राशि के लोगों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है, परंतु आपको वर्क प्लेस में लोगों का सहयोग प्राप्त होगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा गुजरने वाला है, पार्टनर का सहयोग मिलेगा। आज पार्टनर से कोई उपहार मिल सकता है। बात करें निवेश की तो निवेश कर सकते हैं, परंतु जांच परख के निवेश करें। आपको अपने चरित्र में संयम रखना है, अपने चरित्र को अच्छा बनाना है, अपने आप का निरीक्षण करना है। किसी को कुछ कहने से पहले, कोई भी बड़ा फैसला लेने से पहले आपको सोच समझ के लेना है। आप ऐसा कोई काम ना कर दें या ऐसी कोई बात ना कह दें जिससे आपके चरित्र के ऊपर, आपके ऊपर कोई दाग लगे। तो अपने चरित्र का ध्यान रखें, बाकी पूरा दिन अच्छा बीतेगा। ये स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन बेहतर रिजल्ट देने वाला है। आज को आप एक बड़ा अवसर मान के चलेंगे तो आज आपको सफलताएं मिलने वाली हैं। कर्क राशि। कर्क राशि के लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। आज आपको अपने खर्चे में कंट्रोल रखना है। आज कोई भी निवेश करने से बचें। यदि निवेश करना ही चाहते हैं तो कोई छोटा निवेश करें, बड़ा निवेश ना करें। आज कोई भी बड़ा फैसला लेने से पहले दस बार सोचें और उसके बाद ही फैसला लें। बात करें दाम्पत्य जीवन की तो दाम्पत्य जीवन आज सामान्य रहने वाला है और आज लोगों का अपमान नहीं करना है, हर व्यक्ति का सम्मान करना है और अपने वाणी में कंट्रोल रखना है। छोटी-छोटी बातों में किसी से उलझना नहीं है, क्योंकि वाद विवाद हो सकता है, उससे आपको नुकसान पहुंच सकता है। आज आपके शत्रु आप पे भारी पड़ सकते हैं, लोग गुप्त रूप से षड्यंत्र कर सकते हैं। वर्क प्लेस में लोगों का सहयोग प्राप्त नहीं होगा, जिसके वजह से आपको कुछ मानसिक टेंशन हो सकता है और पेट से संबंधित कुछ तकलीफ हो सकती है। तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, खान पान में ध्यान रखें जिससे स्वास्थ्य बेहतर रहे। तो सबसे आज पूरा दिन का आपको ध्यान रखना है कि अपनी वाणी में और अपने क्रोध में यदि कंट्रोल रखते हैं और पैसे में भी कंट्रोल रखते हैं, अधिक खर्च ना करें तो पूरा दिन बेहतर बीत सकता है। सिंह राशि। सिंह राशि के लोगों के लिए आज का दिन कुछ संतान से संबंधित खुशखबरी मिल सकती है। आज संतान का योग बन सकता है, संतान को सफलताएं मिल सकती हैं। यदि संतान की कोई प्रतियोगिता है, कोई परीक्षा है तो उसमें उसको सफलता मिलती हुई दिखाई देगी। आज आपके ज्ञान में भी वृद्धि होगी। आज आपको ऐसे लेसन मिलने वाले हैं, जीवन में ऐसा अनुभव मिलने वाला है जिससे आपको जिंदगी भर सीखने को मिलेगा। तो आज हर बात को बारीकी से ध्यान से सुने और समझें। बात करें निवेश की तो निवेश आज कर सकते हैं, परंतु किसी जानकार की सलाह लेके ही निवेश करें। और बात करें दाम्पत्य जीवन की तो दाम्पत्य जीवन आज बहुत अच्छा बीतने वाला है। आज आपको पार्टनर का सहयोग प्राप्त होगा। बात करें स्वास्थ्य की तो स्वास्थ्य आज बेहतर रहेगा। आज जो भी आपकी इच्छाएं थी वो पूरी होंगी और जो पेंडिंग काम थे उन्हें आप कर सकते हैं, तो उनमें आपको सफलता प्राप्त होगी। कन्या राशि, कन्या राशि के लोगों के लिए आज का दिन कोई ना कोई शुभ समाचार मिलने वाला है। आज मित्र मिलन हो सकता है, किसी पुराने मित्र से आपकी मुलाकात हो सकती है जिससे आपके काम बनते हुए दिखाई देंगे। यदि कोई काम आपका रुका हुआ था और आपको समझ में नहीं आ रहा था कि वो काम कैसे हो, तो अपने मित्र से सहयोग प्राप्त कर सकते हैं, उससे बातें शेयर कर सकते हैं, तो आज आपको समाधान मिल सकता है। बात करें दाम्पत्य जीवन की तो आज दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहने वाला है। थोड़ा उत्तरार्ध में कुछ मनमुटाव हो सकता है, परंतु कोई बहुत समस्या नहीं रहेगी। जो भी बात होगी वो कहीं ना कहीं दिन के उत्तरार्ध में सुलझती हुई दिखाई देगी। आज आपको कर्म करने से पीछे नहीं हटना है। जो भी काम करना है तो माता-पिता के आशीर्वाद से करना है, आशीर्वाद लेके फिर काम करना है, तो आज हर काम आपको सफलता मिलेगी। बस आपको आलस्य से बचना है तो पूरे दिन, पूरा दिन बेहतर बीत सकता है। ये स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन बेहतर रिजल्ट देने वाला है। और बात करें स्वास्थ्य की तो स्वास्थ्य भी आज अच्छा रहने वाला है। तो आज माता-पिता का आशीर्वाद लेके हर काम को करें तो दिन अच्छा बीत सकता है। तुला राशि, तुला राशि के लोगों के लिए आज का दिन सौहार्दपूर्ण रहने वाला है। आज भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा, भाई बहनों के बीच प्रेम बढ़ेगा। यदि कोई अनबन थी वो दूर हो जाएगी। आज भाग्य आपके साथ है। जो भी आपके काम पेंडिंग थे उन्हें आज आप कर सकते हैं तो उनमें सफलता मिलेगी। आज ससुराल पक्ष से कोई शुभ समाचार मिल सकता है, कोई लाभ मिल सकता है या कोई उपहार मिल सकता है। आज ससुराल से कोई ऐसी खुशखबरी मिल सकती है जो आपके पूरे दिन को बेहतर बना दे। आज भगवान की सेवा करें, भगवान गणपति की सेवा करके हर काम को शुरू करें तो दिन बेहतर बीत सकता है। बात करें निवेश की तो निवेश आज आप कर सकते हैं और स्वास्थ्य के लिए भी दिन आज अच्छा रहने वाला है, स्वास्थ्य बेहतर रहने वाला है। बात करें दाम्पत्य जीवन की तो आज लाइफ पार्टनर, लव पार्टनर का आपको सहयोग प्राप्त होगा। आज कुछ आपको उपहार मिल सकते हैं। आज आपकी मन की इच्छाएं पूर्ण हो सकती हैं। तो आज बहुत अच्छा दिन है, तो आज इसे बहुत अच्छे से बिताने की आप कोशिश करें और पूरे दिन को शेड्यूल करके बिताएं तो दिन अच्छा बीत सकता है। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के लोगों के लिए आज का दिन सफलतादायक रहेगा। यदि आप निवेश करते हैं तो निवेश कर सकते हैं। आज का दिन आपको लाभदायक रहने वाला है। आज परिवारजनों का सहयोग प्राप्त होगा। घर में खुशी का माहौल रहेगा। घर में कुछ मांगलिक कार्य हो सकते हैं। आज आपको कोई छोटी बड़ी यात्रा करने का मौका भी मिल सकता है और यात्रा आपको लाभदायक रहने वाली है। आज अपने स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखें, कुछ स्वास्थ्य में नरमी आ सकती है तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। बाकी दाम्पत्य जीवन में भी आज का दिन बेहतर रहेगा। स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन सफलतादायक रहेगा। परीक्षा प्रतियोगिता में आपको सफलता मिलने वाली है। आज का दिन पूरा जोश के साथ हर काम को करें तो दिन बेहतर बीत सकता है और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें तो दिन बेहतर रह सकता है। धनु राशि, धनु राशि के लोगों के लिए आज का दिन कहीं ना कहीं सशंकित रहने वाला है। आज आपको हर काम को करते समय शंका रहेगी कि ये काम मैं कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, कर पाऊंगी या नहीं कर पाऊंगी। तो आपको शंका नहीं करना है, आत्मविश्वास बनाए रखना है। कोई भी काम करें तो अच्छे से रिसर्च करें, अच्छे से जान समझ लें और उसके बाद करें तो मन में शंका नहीं रहेगी। परंतु आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना है। आज कुछ मानसिक टेंशन हो सकता है तो अपने दिन को शेड्यूल करें और अच्छे से बिताने की कोशिश करें। बात करें दाम्पत्य जीवन में तो दाम्पत्य जीवन आज बहुत अच्छा तो नहीं कहा जा सकता। आज कुछ वाद विवाद हो सकते हैं, नोकझोंक हो सकती है, तो अपने वाणी में कंट्रोल रखें। और बात करें निवेश की, जैसे हमने बता ही दिया तो निवेश ना करें। और स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन कहीं ना कहीं सफलतादायक नहीं कहा जाएगा। आज संघर्षपूर्ण दिन रहने वाला है। तो बस आज अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, अपने स्किल को बढ़ाने की कोशिश करें और अपना आत्मविश्वास बनाए रखें तो पूरा दिन बेहतर बीत सकता है। मकर राशि, मकर राशि के लोगों के लिए आज कहीं ना कहीं कुछ खुशखबरी मिल सकती है, परंतु आपको अपने व्यय में कंट्रोल रखना है। बात करें निवेश की तो निवेश कर सकते हैं, परंतु रिसर्च करने के बाद ही निवेश करें। कोई आज बड़ा फैसला ना लें। यदि कोई बिजनेस से संबंधित या कोई भी जीवन में कोई बड़ा फैसला लेना चाहते हैं तो आज कोई बड़ा फैसला ना लें।
और बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो आज दाम्पत्य जीवन सामान्य रहने वाला है। स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन श्रेयकर रहेगा। आज आपको सफलताएं प्राप्त होंगी, परंतु कुछ मानसिक टेंशन हो सकता है, कुछ आलस्य हो सकता है, तो आलस्य से बचना है तो दिन बेहतर बीत सकता है। बस आपको आज मूल बात ध्यान रखना है कि आज आपको अधिक खर्च से बचने की कोशिश करना है और अपने स्वास्थ्य को स्वास्थ्य को संभालना है, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। पूरे दिन को शेड्यूल करके बिताना है तो दिन अच्छा बीत सकता है। कुंभ राशि, कुंभ राशि के लोगों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। आज निवेश की बात करें तो निवेश कर सकते हैं, परंतु बहुत रिसर्च करने के बाद ही निवेश करें। कोई बड़ा निवेश ना करें, छोटा निवेश करें। और बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य आज सामान्य रहेगा, कोई खास समस्या तो नहीं दिख रही है, परंतु थोड़ा सा कुछ मानसिक टेंशन हो सकता है, तो उससे बचें। आज पूर्वार्ध में कुछ समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, परंतु उत्तरार्ध आते आते समस्याओं का समाधान होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। तो आज के दिन को कहीं ना कहीं ज़रूरत है निश्चिंत होके और पूरे लगन के साथ काम करने की। यदि आज मेहनत करने से पीछे नहीं हटते हैं तो हर काम बनता हुआ दिखाई देगा। बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो आज दिन सामान्य रहेगा। स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन सामान्य रहने वाला है, परंतु यदि आप मेडिकल क्षेत्र से हैं या इंजीनियरिंग क्षेत्र से हैं या बैंकिंग सेक्टर से हैं तो दिन बेहतर रहेगा। आज कोई बैंक से संबंधित काम था तो उसे आप कर सकते हैं, उसमें आपको सफलता मिलती हुई दिखाई देगी। मीन राशि, मीन राशि के लोगों के लिए आज सबसे बड़ा सूत्र है कर्म करने से पीछे नहीं हटना है, मेहनत करने से पीछे नहीं हटना है, अपने जी को मेहनत से नहीं चुराना है। यदि आप आलस्य करेंगे तो पूरा दिन खराब हो सकता है, मुसीबत में पड़ सकते हैं। तो आज आलस्य नहीं करना है, आज आगे होके सबसे आगे बढ़ के अपने काम को करने की कोशिश करना है। आज कुछ माता-पिता को कुछ तकलीफ हो सकती है, स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं हो सकती हैं, तो अपने माता-पिता का ध्यान रखें। आपको भी कुछ हृदय संबंधित तकलीफ हो सकती हैं। यदि किसी को हृदय संबंधित तकलीफ थी, कफजन्य तकलीफें थी, तो वो आज थोड़ा बढ़ सकती हैं, तो अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। बात करें निवेश की, तो निवेश करने से आज बचें। निवेश करने से आज पैसा कहीं ना कहीं फंस सकता है।
और बात करें स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। आज आपको इस बात का ध्यान रखना है कि किसी का अपमान नहीं करना है, किसी को क्रोध में आके, फ्रस्ट्रेशन में आके किसी को कुछ भी ऐसे कह नहीं देना है। दस बार सोचने के बाद ही किसी को कुछ कहना है, क्योंकि इससे आपका नुकसान हो सकता है, फायदे के जगह नुकसान हो सकता है। तो आपको अपने वाणी में भी कंट्रोल रखना है। बात करें पूरे दिन की, तो पूरा दिन यदि आप अपने वाणी में कंट्रोल रखते हैं और कर्म करने से पीछे नहीं हटते हैं तो दिन बेहतर बीत सकता है। तो दर्शकों, ये रहा मेष राशि से मीन राशि तक का आज का राशिफल। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हरिओम।